गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज का टोपिक है हमारा क्लासिफिकेशन और प्लांट ओन दा बेसिक ओफ नूट्रेशन यानि कि पोशक तत्तों के आदार पर पादपों का वरगी करन इसी तरीके से वो अलग अलग बाता बरण पर निर्भर करते हैं और अलग अलग पोशक तत्तों पर निर्भर करते हैं हैं can you know how many types of plant are there on the basic of nutrition कि आप जानते हैं कि पोशक तत्तों के आदार पर पादपो को कैसे बाटा गया है कैसे उनका वरगी करन किया गया है तो देखो let us now आप जानने का प्रियास करें ओन दा basic of nutrition plant are different type of blue यानि कि basic आधार पर पोशक तत्तों के आधार पर पोशक तत्तों के आधार पर पोशक तत्तों के आधार पर पोशक निन बागों बाटा गया है फर्स्ट है हमारा autotrophic plants then second है parasitic plants, insectivorous plants, saprophied plants, symbiotic plants तो फर्स्ट देखो हमारा क्या है autotrophic plants, autotrophic plants होता है स्वैपोशी पादप, plants which make their food by their wound in the presence of sunlight are called autotrophes यानि कि ऐसे पादप स्वैपोशी बोलते हैं ऐसे पादप जो sunlight, presence of sunlight यानि कि सूरी के प्रकास के उपस्तति में अपना बोजन स्वम बनाते हैं ऐसे पादपो को autotrophic plants या फिर स्वैपोशी पादप कहते हैं इस प्रोसेस, nutrition is called autotrophic, यानि कि autotrophic and swैपोशी प्रकारिया के अदावर पर अपना बोजन स्वम बनाते हैं हाँ, autotrophic नहीं, their food, यानि कि swैपोशी पादप प्रोपन बोजन का इमान कैसे करते हैं, let us see inside the leaf तो देखो, इसमें डाइग्राम दे रखा है, कैसे करते हैं, इसकी प्रोशेश है, क्या, the food was produced by leaves in autotrophic, there are numerous fanny openings on leaf a surface, these are called stomata, यानि कि जो पत्ती होती है, उसके चारों और, जो होते हैं, यानि कि पत्ती के अंदर, जैसे इस तरीके से इसमें दिखाए गए हैं, ये देखो, इसमेटा, पत्ती के अंदर, जो होते हैं, छोटे-छोटे चिदर से होते हैं, जिनम इसमेटा या रंदर बोलते हैं, इसमेटा is surrounded by many quad cells, इसमेटा जो होते हैं, वो सी quad cells के द्वारा घिरे हुए होते हैं, air carbon dioxide, यानि कि हवा और carbon dioxide, गैस जो है, वो इनी इसमेटा के द्वारा पत्तियों के अंदर, लिव्स के अंदर, एंटर होती है, लिव्स नीडेड सनलाइट, वार्टर, carbon dioxide, and absorption of nutrition to make their food, पत्तियों जो होती हैं, उनको बोजन के निर्माण में, सनलाइट, इनकी सुरी के प्रकास की जरूत होती है, वार्टर की जरूत होती है, और absorption of nutrition, जो पोशक् करती है, इन से ही अपने बोजन के निर्माण करती है, प्लांट्स, रूट्स, एब्जोर्ब, वार्टर, एंड नूट्रेशन, फ्रोम स्वयलियन पादब जो होते हैं, वो नूट्रेशन, मिट्टी में मर्दा में उपस्तित पोशक्त्त्तों को जल के द्वारा एब्जोर्